मित्रों जय माता दी मित्रों आज शार उक्टुबर बुद्धुवार का दिन है ऐसे में कैसा रहनी वाला है आज का दिन मित्रों आपको बताएंगे आज आपका लखी कलर लखी नंबर कौन सा रहेगा आपका भागय कैसा रहेगा आपका दिन्चरिया कैसा रहेगा आपके जीवर में कौन सी बड़ी खुशकवरी आज के दिन दस्तक देंगी और किस प्रकार से जीवर में चल रही आर्थिक तंग्यों से आप चुपकार अपा सकते हैं कारिशेत्र में वैपार बैवसाई लव लाइफ में आपको किस प्रकार से उन्नत्य मिलेगी आपके लव लाइफ में किस प्रकार से सुधार होगा और किस प्रकार से आपको कारिशेत्र में पड़ी कुशकवरी की प्राप्ती होंगे जीवन साथी के साथ हो रहा विवाद किस प्रकार से दूर करेंगे माता फिता से या घर पुरिवार में हो रही आपके खटपट को कैसे सांत कर सकते हैं और किस परकार से जीबन में तरक्की कर सकते हैं दुस्मनों को कैसे आप चुनोती दे सुकोगे और दुस्मनों पर कैसे बिजय को हासिल कर सकते हैं जो लोग आप से जलते हैं उन पर किस बरकार से आप कंट्रोल कर सकते हैं मित्रों इन सभी के बारे आज आपको हम इस वीडियो में बताने बाले हैं आपको बताएंगे सारी जानकारी विस्तार से वीडियो को आखरित दिखेगा उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सस्क्राइब आवस्य कर ले ताकि रोजाना रासी फल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बहतर बना सके तो मित्रों सबसे पहले आज आपको बता दे कि आज शंद्रमा मेस रासी में रहेगा जिसकी वज़े से कारिश्यत्र में काफी बड़ी परिवर्तन होने वाला है वहीं इस समय राहू और केदू का वक्री होना भी आपको बड़ा धनलाप करवाने वाला है मित्रों, आज का रासी फल बहुती महत्पूर्ण है नसले बहुती ध्यान से वीडियो को देखे जो आपको काफी लंबे तरीके से करना था या किसी को बहुत दिखाना था उन कामों में आप सफलता को हासिल कर सकते हैं आपके मन मर्डी आज कारिख होने वाले हैं आप कुछ बात परिवार के सद्दसों के साथ साधा करेंगे परिवारिक किस्तियां आपके सुधरें के नौर परिवार में अगर खट-पट चल रहा है या आपके जीबर में किसी परकार का कोई मदभेत चल रहा है तो उनमें भी आपको इस समय सुधार देखने को मिलेगा आज किसी यात्रा पर जाने के तैयारी कर रहे हैं तो आपको अपने कीमती समानों को सुरक्षा करनी होगी नहीं तो उनके चूरी यक होने का भै हो सकता है इसलिए आपको इसमें बहुत इशतरग रहना होगा इस वहर से भी शतरग रहने की जोरत होगी नत्रू अगर आप विरोधी हैं आपके कोई अगर आप से कुईसी प्रकार का कोई जलन की भाव रखता है तो विरोधियों की चालों को समझना होगा विरोध क्या चाहते हैं जो विरोधी हैं वो किस तरीके से आपके प्रतिचाल को चल रहे हैं उनका रवया क्या है उनको समझना होगा नहीं तो आपकी समस्याइं हो सकती हैं उनको समझिये और उनको मुतोड जबाब देने के लिए आप हमेशा एक्टिव रहे हैं आज के दिन आपके लिए खर्च भरा रहने वाला है आपके बढ़ने हुए खर्च आपके लिए समस्या बन सकती हैं जिन पर आपको लगाम लगानी होगे क्यों लगानी होगे? क्योंकि अगर आपके खर्चे ज़्यादा रहेंगे तो आपके जीवन में इस समय खर्चों को लेकर थोड़ा सा मदभेद हो सकता है या पारिवारी के स्थितियां बिगर सकती हैं खर्चों को लेकर आपको बिसेश सतर करेना होगा, खर्चे आपके इस समय ज़्यादा हैं, इसलिए ज़्यादा खर्चों पर लगाम लगाना आपके लिए जरूरी होगा माता जी के स्वास्ट में अगर कोई समस्या था माता जी के स्वास्ट में अगर कोई विमारी थी तो उनके स्वास्ट में इस समय सुधार देखने को बिलेगा और आप इस समय परसन रहेंगे आप संतान की सिक्षा से आ रही सबी समस्याओं को लेकर उनके गुरुजरों से बात कर सकते हैं संतान की अगर समस्याँ आ रही है किसी भी से में तो आप उनके जो सिछक हैं, उनके जो गुरु हैं उनसे बातचीत कर सकते हैं, उनसे आपको सफलता मिदेगी लेंदेन के मामलों में अस्परश्टता बनाई रखें लेंदेन में आप किसी प्रकार का कोई छूट पाट ना रखें नहीं तो आपके इसमें जो जिसी आप लेंदेन करोगे उससे आपके साथ मदभेद हो सकता है इसलिए लेल देन में आपको असपरश्टता बनाया रखना होगा साप सुद्रसब्द में आप उनके साथ भी हिसाब करें और अपने साथ भी सूजबू से काम करें तो आपके लिए बहतर होगा नहीं तो आपको इस समय परिशानी हो सकती है इसलिए आपको बहुत थी साफ़धानी और सतरक्ता के साथ कारी करना हगा आपका कोई पूराना मामला आपके लिए सिर्दर्द बंचकता है अगर उपके लिए बड़ी उपलवधी को लेकर आशनी वाला है इसलिए आपको जौब में बदलाव करने से बचना होगा अगर आप जौप को बदलाब करना चाते हैं तो आपको उससे पहले उस जौप की और ध्यान देना होगा जिने आप भविश्य में करना चाते हैं अगर आप उसे प्राप्ट कर लोगे तो आपको इस समय उसे काफी सकरात्मक वरिवर्दन देखने को मिलेगा नहीं तो अगर आप इस समय जौप को अचानक ही बदलोगे तो आप इस समय पड़े ही मद्भीद में पढ़ सकते हैं बड़े ही विप्रिते सितियों में पढ़ सकते हैं प्रती अर्फदा का भाव ना रखें लोगों के प्रती दया का भाव ना रखें लोगों के जितना होसा के मदद करनी की अवस्य कोसत करें अपने बढ़ते हुए खर्चों पर नियंतर ना रखना आपके लिए जरूरी होगा अवस्यकारी को आप गती देंगे देने का प्रियास करेंगे, आवस्ते कार्ज जो हैं, वो आपके समय से पूर्ण होगे, आर्थिक कामों पर राह मिलेगी, आगे बढ़ोगे, तरक्की करोगे, और किसी नए वाहन को लेकर आप घर में आ सकते हैं, जिससे प्रिबार में खुसिया बने रहेंगी, आप प्रिब और वें, दूनों का समधान करना होगा, आपके लिए आज का दिन, बढ़ो का सहयोग और सानिद, भरपूर मात्रा में मिलेगा, और आपके सभी सहयोगी, आपके जीवन में सफलता दिलवानी बाला है, आप किसी बढ़े लक्स पर चलने के लिए, आपको अनिकों मोखें मि को आपके बैतर होगा अन्य था आप इस समय प्रिसानी पर सकते हैं आपको कोई बड़ा लक्ष मिलने वाला हैं बड़े लक्षी की प्राप्ती करना आपके लिए जरूरी सावित होगा सासन सत्ता का सयोग आपको पूरा मिलेगा सासन सत्ता का सयोग मिले से आपको लाप भी मिलेगा और परसंता भी मिलेगी आपको किसी बड़े पद की प्राप्ती होंगे जिससे आप परसंदर होंगे और समाज के लोग भी आपका सयोग करेंगे और वही कई सारे ऐसे भी लोग हैं, जिसे समाज के कई सारे लोग जलन की भाव रखते हैं, ऐसे भी जलने वालों से आपको सतरक रहना होगा, वहीं आप अपने कारे को करते रहें, जलने वाले जलते ही रहेंगे, माताफिता चे, अगर आप किसी प्रकार का कोई वादा किये तो उन वादा को निभाना के लिए आपका समय आ चुका है, वादा निभाना आपके लिए ज़रूरी सावित होगा, आज का दिन आपके लिए भाग्य के दृष्टी कौन से उत्तम रहने बाला है, भाग्य आपका सहयोग करने बाला है, दिर्ग कालिन योजनाओं में आप जिससे आपको सुकून और सांती मिलेगा, अध्यात्म के फ्रती जागरूक बढ़ेगी, जदि किसी काम को भागे के बरूसे किया जाए तो उस पर भी आपको अच्छा लाब मिलेगा, अगर किसी काम को आप बहुत लंबे समय से कर रहे थे और उनमें अगर आपको सफलता नहीं मिल रही थे तो सफलता को पाने के लिए आपका समय अनुकूल है परन्तु आप जितना हद तक पहनत हो सके वो करें और बाद बाके आप भागे पर छोड़ दें भगवान के वरुसे छोड़ दें आपके ससुराल पक्षे से आपको धनलाब मिलता हुआ दिख रहा है और इस समय अगर आप विवाहित हैं तो आपको संतान की और से काफे सुनवरे अवसरों के तराप्षी होंगी या आपके ससुराल पक्षे से आपको कोई बड़ा सप्राइज भिबिलने बाला है और आपके साहस और प्राक्रम में वर्दि होगे साहस में काफे प्रागलता आने थन संबंदित समझ्याउं से भी आपको चुड़कारा मिलेगा। धन शमंदित समझ्याओं अगर आपके जीवन में चल रही हैं तो उनमें भी आपको इसमें काफ़ी सकराथ्मक प्रवर्तन दिखाई देने बाला है। धन से जुड़ा मामला भी आपका इसमें सांत होने बाल अनेको तरह के मोके मिलेंगे और अनेको तरह के लाव होंगे। आपको अधनवियों पर भरुसा करने से बतना होगा। और अपनी भावनाओं पर नियंतर बनाए रखने की जरूत होगे। इन सभी दिंचरियाओं के भावजूत अगर आपके जीवन में किसी प्रकार कोई प्रसानी है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं हम आपका उपाय जरूर बताएंगे आज आपका लखी नमबर थिरी रहेगा लखी कलर आपका रेड रहेगा आपका दन बहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जयमाता दी अवस्त लिक हैं आपका दिन सुभो मंगल कारी हो जयमा बिन्दु आत्मी